गुड मॉनिंग बच्चों, आज आपके सामने मैं प्रेम शंकर, CRCC परमालपुर, एक बार फिर गणित की कक्षा में आप सभी का स्वागत करता हूँ आज हम लोग रोमन नंबर्स के बारे में जानेंगे, रोमन संख्याएं कैसे लिखी जाती हैं थोड़ा सा मैं इसके इतिहास के बारे में आपको बताओं, यरोप में एक देश है इटली, जिसकी राजधानी है रोम, प्राचीन रोम में एक संख्या प्रणाली विक्सित की गई, जिसे रोमन संख्याएं कहते हैं रोमन संख्याएं कुछ चिन्हों पर अधारित हैं, इसमें कुल मिलाके साथ चिन्ह होते हैं, और ये चिन्ह वहाँ प्रचलित लातनी भाषा के कुछ अक्षरों से बनाई गई हैं तो चलिए हम देखते हैं कि रोमन प्रणाली में किस तरीके से संख्याएं लिखी जाती हैं जैसा कि मैंने बच्चों बताया आपको कि रोमन संख्याएं साथ प्रकार के चिन्हों पर अधारित हैं जड़ा इन साथ प्रकार के चिन्दों पर नज़र डालते हैं, ये साथ प्रकार के चिन्द हैं, ये एक लिखा जाता है इस चिन्द से, इसके बाद वी आकार का जो ये आप देख रहे हैं, इसका मतलब होता है पाँच, और ये जैसे हम अगरेजी में एक्स लिखते हैं, या गुणे का निशान लगाते हैं इसका मतलब होता है 10 और उसके बाद capital L इसका मतलब होता है 50 और capital C इसका मतलब होता है 100 उसके बाद D का मतलब होता है 500 और M का मतलब होता है 1000 फिर से देखिए इसका मतलब होता है एक इसका मतलब होता है पांच X का मतलब होता है दस L का मतलब होता है पचास C का मतलब होता है सो D का मतलब होता है पांच सो और M का मतलब होता है एक हजार अब इन्ही साथ चिन्धों से ये पूरा रोमन प्रणाली रोमन संख्याएं लिखी जाते हैं अब आईए आज हम पहले इसके कुछ नियमों के बारे में जानेंगे और एक से लेके सौ कट्की संख्याओं, संख्याओं कैसे लिखी जाती हैं रोमन भाशाओं में ये हम देखें, चलिए रूचूँ सबसे पहले हम गिंती लिख लेते हैं एक से लेकर दस तक की संख्याओं को पहले हम देखते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और दस हम दस तक की संख्याओं को कैसे लिखा जाता है रोमन परणाली में ये देखेंगे, इसमें एक रूल मैं बता दूँ आपको मैंने जितने भी चिन्वें बताया थे, साथ चिन्वें के बारे मैं आपको बताया था इसमें किसी भी प्रकार के चिन्वें का तीन बार से लगातार ज़्यादा प्रियोग नहीं किया जाता है तीन बार आप कर सकते हैं लगातार लेकिन चौथी बार आप नहीं कर सकते तीन बार से ज़्यादा किसी भी चिन का प्रियोग लगातार नहीं कर सकते चलिए आते हैं देखते कैसे इसको लिखते हैं अगर हमें एक लिखना होगा, तो हम एक खड़ी पाइप खिच देंगे, एक लिखा गया, अगर दो लिखना होगा, तो हम दो खड़ी पाइप खिच देंगे, तीन लिखना होगा, तो हम तीन खड़ी पाइप खिच देंगे, चार लिखना होगा, तो हम चार खड़ी पाइप से ज़्यादा हम प्रियोग नहीं कर से लगातार और इसमें खड़ी पाई चार हो गया है यानि हम इस खड़ी पाई के चिन का लगातार चार बार प्रियोग कर रहा है जो कि गलत हैं तो हम इस प्रकार से नहीं लिख सकते हैं चार को चार को लिखने के लिए हमें पहले पांच को लिखना होगा ये हमने वी के अकार का बना दिया इसका मतलब होता है पांच अब चार को लिखने के लिए यहाँ पर एक गड़ित के नियम का प्रियोग किया गया है कि पांच में से अगर हम एक घटा दें तो वह हो जाता है चार पांच में अगर एक जोड़ दें तो वह हो जाता है छे तो इसी गड़ित के लिए हमका प्रियोग किया गया है हम चार लिखने के लिए पहले पांच लिखेंगे और पांच से पहले यानि पीछे के तरफ अगर हमने एक लिख दिया तो इसका मतलब होता है कि पांच में हमने एक को घटा दिया चार हो गया अब इस छे लिखने के लिए इस पांच में हमने आगे अगर एक लगा दिया तो इसका मतलब होता है पांच प्लस एक बरावर छे तो यह ध्यान दीजेगा 7 लिखने के लिए ती ह spaghetti पहले 5 लिखेंगे फिर 6 फिर 7 नहीं 5 और 1 या याली 5 6 7 फिर 8 लिखने के लिए 5 6 7 8 9 लिखने के लिए 5 6 7 8 9 क्या इसे हम लिख सकते हैं 9 बिल्कुल नहीं बच्चों 5 तो हमने लिखा लेकिन इस खड़ी पाई का हमने चार बार लगातार प्रियोग कर लिया है जो कि इस नियम के अनुसार गलती है हम किसी भी चिंद का लगातार चार बार प्रियोग नहीं कर सकते तो यहां 9 लिखने के लिए हमें फिर पहले 10 लिखना होगा और दस में हम एक घटा देंगे तो वह नो हो जाएगा यानि नो लिखने के पहले हमें दस लिखना होगा और दस के पीछे अगर हमने एक लिख दिया तो वह दस में से एक घट जाएगा यानि नो हो जाएगा तो इस प्रगार हमने देखा कि एक से लेके दस तक की संख्याएं कैसे लिखी जाती है रोवन भाशा में अब इसके आगे की संख्याएं हम देखते हैं 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 और 20 11 लिखने के लिए हम पहले 10 लिखेंगे फिर 11, 12 लिखने के लिए हम 10 लिखेंगे 2 खड़ी पाई 12, 13 लिखने के लिए हम 10 लिखेंगे 3 खड़ी पाई 14, 14, 14 लिखने के लिए हम 10 लिखेंगे और 4 खड़ी पाई हम नहीं डाल सकते आपको पता है कि तीन बार से लगातार हम किसी भी साइट का प्रियोग नहीं कर सकते, इसलिए यह गलत है और चार कैसे लिखा जाता था मैंने कैसे चार बताया था मैंने चार बताया था, पांच लिख कर और उसके पीछे एक डालने के लिए ये चार होगा, तो हम चार ऐसे लिखेंगे, यानि 10 और ये 4, 14, 15 लिखने के लिए 10 और ये 5, 15, 16 लिखने के लिए 10 और ये 6, 16, फिर उसी प्रकार से 17, उसी प्रकार से 18, फिर 19, यानि 10 प्लस 9, 9 कैसे लिखा जाता है, ऐसे, और 20 लिखने के लिए 10 और 10, 20, इसी प्रकार से बच्चों, हम आगे की भी प्रक्रिया कर सकते हैं, 11, 22, 22, हम अगर 30 तक पहुंचें, तो 30 कैसे लिखेंगे हम, 3 बार X लिखेंगे, ये 30, उसके बाद 31 के लिए फिर हम 3 बार X लिखें, 1, इस तरीके से हम आगे पहुंचेंगे 40, हम देखें, 39 हम कैसे लिखते हैं, 3 बार X तो हम लिख सकते हैं, और फिर 9 लिख सकते हैं, यानि 10, 20, 30, फिर ये 9, 49 हो गया, लेकिन 40 लिखने के लिए हम 4 बार, क्या हम X का प्रियोग कर सकते हैं, नहीं कर सकते, क्योंकि किसी भी साइन का 3 बार से ज्यादा प्रियोग नही करना है तो 40 लिखने के लिए पहले हमें ये देखना होगा कि 50 कैसे लिखा जाता है 50 के लिए मैंने बताया था है ये sign L का प्योग किया जाता है तो 40 में अगर हम 50 में 10 को घटा दें 50 में अगर 10 को हम घटा दें तो वो 40 हो जाता है इसलिए यहां 40 लिखने के लिए हम L लिखेंगे और L के पीछे 10 लिखेंगे ये X यानि 10 ये 40 हो गया अब 41 लिखना हुआ तो हम ये 1 जोड़ देंगे इसमें 41 हो गया इस प्रकार से हम 50 का पहुंचेंगे 50 यानि L और 50 के आगे की संख्याए लिखने के लिए फिर हम अगर 51 लिखना हुआ है 50 तो L 1 52 लिखना हुआ है तो L 2 इस तरीके से हम आगे बढ़ते जाएंगे और यहाँ पर आपको कोई समस्या नहीं आएगी बच्चों समस्या कहां आएगी 90 लिखने के लिए 90 लिखने के लिए समस्या आएगी अब 90 हम कैसे लिखेंगे देखिए क्या 90 को हम इस परकार से लिख सकते हैं L यानी 50 ये 10 60 ये 70 ये 80 ये 90 क्या हम इस परकार से 90 को लिख सकते हैं बिल्कुल नहीं लिख सकते क्योंकि यहाँ पर X का उप्योग लगातार 4 पार हो रहा है तो ये गलत है अब 90 कैसे लिखा जाएगा 90 लिखने के लिए हमें पहले 100 लिखना होगा 100 देखे कैसे लिखते हैं C इसका प्योग C से हम ये करते हैं ये 100 हो गया तो जब हम 90 लिखने के लिए पहले 100 लिखेंगे और उसमें 10 घटा देंगे यानि उसके पहले हम X लिख देंगे ये होगा 90 यानि 100 माइनस 10 किसी भी अंक के हम पीछे अगर लगाते हैं तो ये माइनस हो जाता है इसके आगे लगा देंगे तो वो प्लस हो जाएगा ये नियम है रोमन नंबर का अभी हमने एक से लेके सौ तक रोमन नंबर लिखने की प्रणाली को समझा आशा करते हैं बच्चों कि इसी प्रणाली से आप आगे भी कोशिश करेंगे और 1000 तक आप लिख पाएंगे आपका ये हमद रहा इसी नियम को फॉलो करते हुए आप 1000 तक गिंती लिखने का प्रयास करिए रोमन नंबर्स में चलिए हम आशा हैं कि यह फैक्ट्स आपको अच्छे लगे होंगे जाते जाते मैं रोमन नंबर्स के बारे में बहुत ही इंट्रेस्टिंग फैक्ट बताने जा रहा हैं वच्चों रोमन नंबर्स में जीरो को नहीं लिखा जा सकता है रोमन नंबर्स में जीरो को नहीं लिखा जा सकता है रोम वासी यह मानते थे कि जीरो का कोई अस्पित तो नहीं है इसलिए उन्होंने जीरो लिखने के लिए कोई प्रणाली विक्सित नहीं किये है रोमन नम्बर्स में जीरो को नहीं लिखा जा सकता है रोमन नम्बर्स में प्लेस वैलि इस्थानी एमान का कोई मतलब नहीं होता ये प्रणाली विक्सित नहीं है रोमन नम्बर्स में इसलिए Roman Numbers में गणित के सवाल को हल करना यह बहुत ही मुश्किल काम है दूसरी कमी इसमें यह है कि जैसे जैसे संख्याएं बड़ी होती जाती है Roman Numbers को लिखना और पढ़ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है इसलिए आज हम Roman Numbers का प्रियोग केवल अपने क्लास को लिखने के लिए जैसे आप 6th क्लास में पढ़ते हैं तो इस तरीके से आप लिख देते होंगे केवल क्लास और कुछ ऐसे चीजों में ही केवल इसका प्रियोग अब रहे गया है चलिए नेक्स्ट वीडियो हम यही खतम करते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इंट्रस्टिंग फैक्स लेके आएंगे बचों तब तक गुर्बाई एंड टेक केर